अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपकी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ सिल्वर ग्ले ग्रे कलर का जो highlights होती हैं उसको कैसे आप अपने क्लाइंट्स के हेयर पर कर सकते हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही मुश्किल और डिफरेंट टास्क होता है हाँ ब्यूटिशन के लिए। आ, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा डिमांड है इस कलर की। सिल्वर ग्रे कलर करवाने के लिए बहुत ज़्यादा लोग जो है वो रिक्वेस्ट करते हैं और आप लोगों के भी बहुत ज़्यादा कमेंट्स जो हैं वो मिल रहे होते हैं। तो प्रॉपर सीखेंगे कि किस तरह से आप इस कलर को जो है वो कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये कि ये हाँ, जो हम लोगों ने पीछे इनको कलर किया था इसका वीडियो भी आपको जो है वो मिल जाएगा। balayage के किस तरह से फॉल्स वगैरह लगाए थे तो ये सब आपको जो है हमारे चैनल पर जो है वो मिल जाएगा। अभी हमें जो है वो डबल सेवन नंबर की ट्यूब चाहिए, तकरीबन 30ml, ठीक है। 30ml आपकी डबल सेवन नंबर की ट्यूब होगी और इसमें आपको 30ml ही जो है शैम्पू को ऐड करना है। क्लैरिफाइंग शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। शैम्पू को यूज़ कर लेने के बाद जो है इन दोनों को अच्छे से जो है वो आपने मिक्सचर को जो है वो मिक्स करना है। जब दोनों मिक्सचर जो है वो आपस में ब्लेंड हो जाते हैं और आपको ये नज़र आ रहा होगा कि ये हमारा जो है थोड़ा सा लाइट कलर की तरफ चला गया है, तो आपने गर्म पानी लेना है, ठीक है। गर्म पानी को जो है वो इस मिक्सचर के अंदर डाल के तो इसे फिर से अच्छे से जो है वो आपने ब्लेंड कर देना है। तो ये वो मिक्सचर है जो आपके बालों से येलो पिगमेंट को जो है वो ख़त्म करेगा और आपके बालों में जो है वो एक डिफरेंट यानी कि बिल्कुल ब्लॉन्ड का जो शेड होता है उसको जो है वो लेकर आएगा। तो इस मिक्सचर को आपने बहुत अच्छे से ब्लेंड कर देने के बाद जो है लगाना जो है वो अपने शैम्पू यूनिट पर है और लगाना किस तरीके से है, वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, आप लोग लास्ट तक जो है वो देखिएगा। सबसे पहले बालों को बहुत अच्छे से जो है वो आप गीला कर लेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद आपने जो है सबसे पहले नीचे एक स्टेप लेना है और उस स्टेप के ऊपर जो है जहाँ पर आपने अपना कट डाउन किया हुआ है उस पर इस इस मटेरियल को जो है वो इस तरह से जो है वो आपने लगाना है। बहुत अच्छे से तरह से इसको जो है वो फेंट लेना है और छोटे छोटे सेक्शन पकड़ के और इस प्रोडक्ट को जो है वो आपने अप्लाई करना है। काफ़ी देर जो है, यानी कि ये नहीं कि आपने लगाना है थोड़ा सा मल्सीफाई करना छोड़ देना, नहीं, आपने तकरीबन पाँच से दस मिनट लगातार जो है इस प्रोडक्ट को अपने बालों में डिपॉजिट करना है। और उसका तरीका ये होगा कि आप प्रोडक्ट लगाती जाएंगी और हाथों से जो है वो इसके झाग जो है वो आप बनाती जाएंगी, ठीक है। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं होना चाहिए बालों में, पानी को आप थोड़ा सा हाथों से जो है वो निचोड़ लें और इस तरह से जो है वो आपने अपने बालों पर इस प्रोडक्ट को लगा के और ऐसे दोनों हथेलियों पर रखते हुए इसको बालों को जो है वो रब करना है। और जैसे जितना ज़्यादा अच्छा आप इसको इमल्सीफाई करेंगे करोगे उतना ही ज़्यादा इसमें से जो येलो पिगमेंट है वो आपको ख़त्म होता हुआ जो है वो नज़र आएगा।
तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान में कोई भी ऐसा चैनल नहीं है कि जो आपको इतनी डिटेल्स के साथ जो है पूरी इन्फॉर्मेशन दे सके। तो आपको हमारे आपको हमारे इस चैनल को सपोर्ट करना चाहिए, SUBSCRIBE करना चाहिए, अपने दोस्तों के साथ भी जो है वो शेयर कर लेना चाहिए, क्योंकि अभी इससे आगे बहुत कुछ है जो आप लोगों के साथ शेयर करना बाकी है। ठीक है, अभी आप देखें कि हम लोगों ने पूरे हेड के बालों को जो है वो लिया है। अगर आपने हाईलाइट किया है, रूट्स में भी आपने बालों को जो है वो ब्लीच वगैरह किया हुआ है, तो उन सारे बालों को आपने इस प्रोडक्ट को लगा के और इस तरह से जो है वो ब्लेंड करते चले जाना है। तकरीबन 10-15 मिनट तक आपने शैम्पू यूनिट से नहीं हिलना है। आपने इस कलर को अपने बालों के अंदर जो है वो डिपॉजिट करना है। इस तरह से जो है वो अच्छे से ब्लेंड करते चले जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कोई वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप इसलिए नहीं किया है क्योंकि आप लोगों का रिक्वेस्टेड वीडियो था और आप में से मेरे हाथ ज़्यादातर लोगों 99% लोगों को जो है ग्रे कलर को अचीव करने में प्रॉब्लम आती है और आज तक किसी भी एकेडमी ने उन्हें नहीं बताया है कि वो किस तरह से जो है ग्रे कलर को अचीव कर सकते हैं। तो हमने दो पार्ट्स में ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाया है। ठीक है, फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने पूरी टेक्निक के साथ ये बताया कि कैसे हम लोगों ने balayage किया है और फॉइल्स कैसे लगाए हैं। ठीक है, और दूसरी टेक्निक में हम लोगों ने इसमें से जो येलो पिगमेंट है उसको कैसे ख़त्म करना है उसकी टेक्निक आप लोगों के साथ जो है शेयर की जा रही है। और अभी आप देखें कि हमारा जो येलो कलर था वो काफ़ी हद तक यहाँ से यहाँ से जो है वो ख़त्म हो चुका है। ठीक है, ये टेम्परेरी होता है। कभी आप कहें कि आपने एक ही दफ़ा शैम्पू कर, करेंगी और आपका बाल ग्रे हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। ये देखिए कितना ज़्यादा आपका येलो पिगमेंट इस वक्त बिल्कुल इसमें से जो है वो ख़त्म हो चुका है। मज़ीद और थोड़ा सा इसको ब्लेंड करेंगे जब तक के बालों से येलो पिगमेंट ख़त्म नहीं हो जाता। जब देखेंगे कि आपका येलो पिगमेंट बिल्कुल अच्छे से ख़त्म हो गया है तो फिर आप करेंगे जी बालों को जो है वो सिंपल पानी से वॉश करेंगे। ठीक है, वॉश करेंगे और उसके बाद हम अगले मरहले में कौन कौन से कलर्स ले रहे हैं वीडियो को लाज देखिएगा लाजमी, क्योंकि बाद में आप लोगों को जो है वो समझ नहीं आती है और फिर आप कमेंट कर करके बार बार मुझसे मुझे जो है वो पूछ रहे होते हो। ठीक है, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। कई लोग इस तरह के हैं कि जिन्हें hair dye का अलिफ बे भी नहीं पता होता और वो हमसे कॉल करके पूछ रहे होते हैं तो जी हम घर में डाई करना चाहते हैं, हमें प्लीज़ मेथड बता दें। तो देखें ये इतना आसान नहीं होता है कि आपको जो है वो फ़ौरन बताया जाए और आप फ़ौरन से जो है वो डाई कर लें। और अभी ग्रे कलर को अचीव करने के लिए आप नोट कर लें, मैंने इसमें सिल्वर लिया है, Semi Silver, semi grey और क्लियर। ठीक है, ये सारे क्यूने ब्रांड ही के सेमी कलर्स हैं। इन तीनों की क्वांटिटी आपने बिल्कुल इक्वल रखनी है। मैं थर्टी 30ml जो है इन तीनों ट्यूब्स को जो है वो ले रही हूँ। ठीक है, और तीनों ट्यूब की इक्वल क्वांटिटी जो है वो आप रख के इसमें आप टेन वॉल्यूम को भी इक्वल ही जो है वो ऐड कर लें। ठीक है, आप इसमें अगर ज़्यादा ग्रे कलर हासिल करना चाहते हैं तो आप ट्वेंटी वॉल्यूम को भी जो है वो इसमें जो है वो आप आप मिक्स जो है वो कर सकते हो। ठीक है, तो ये हम लोगों ने जो है वो इक्वल इसकी क्वांटिटी में जो है वो टेन वॉल्यूम ले लिया हुआ है और अब इसको हम जो है।
वो अप्लाई करेंगे पूरे हेयर्स के ऊपर, ठीक है। और फिर आप लोगों के साथ जो है वो इसका रिजल्ट रिज़ल्ट जो है वो शेयर करेंगे, ठीक है। मिक्सिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है आपके प्रोडक्ट्स की अच्छी एप्लीकेशन में, इसलिए सारी ट्यूब्स कलर्स को बिल्कुल यकजान जो है वो अब तकरीबन आपके बाल जो है वो मसलन के बिल्कुल ट्वेंटी परसेंट उसमें वाटर जो है वो होना चाहिए, ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो है, यानी कि बिल्कुल ड्राई आप मत करो, ठीक है, बालों को, और उस पर जो है वो इस प्रोडक्ट को जो है वो स्टेप बाय स्टेप जो है वो अप्लाई कर दो। इसके दो मेथड है, आप इसको शैम्पू यूनिट पर बिल्कुल वेट हेयर पर भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन उस सूरत में आपको ट्वेंटी वॉल्यूम को अंदर जो है वो मिक्स करना पड़ेगा, और आप इसको ड्राई पर भी जो है वो लगा सकते हो, ठीक है। तो अभी मैं जो है ट्वेंटी परसेंट हमारा बाल जो है वो वेट है और उस पर ही इसको अप्लाई करके, और तकरीबन इसकी जो टाइमिंग होगी वो twenty to twenty five minute ही होगी, ठीक है। तो इतना वेट देने के बाद जो है वेट करने के बाद जो है फिर इसको जो है वॉश करके आपको दिखाएंगे। बहुत ही खूबसूरत कलर अचीव हुआ था और आप बिलीव करें कि हमारे क्लाइंट जो है वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे, बल्कि जितने भी यहाँ आ, हमारी वर्कर्स वगैरह थी उन सबको भी बहुत ही डिफरेंट और एक यूनिक जो है वो लुक लगा, क्योंकि ये एक बड़ा कूल सा कलर है और इसको अचीव करने के लिए हर किसी की कोशिश होती है कि हम ये कलर करा लें, लेकिन ये होता है कि हर बालों के ऊपर जो है ये पॉसिबल नहीं होता है। तो अभी मैं बता दूँ कि किन बालों पर ये जो है वो पॉसिबल होता है। ऐसा बाल जो कि वर्जन हो, ठीक है, और बहुत ज़्यादा उसका नेचुरल कलर डार्क नहीं हो, जिसका नेचुरल कलर तकरीबन फाइव या सिक्स लेवल का हो, तो उस पर आप सिल्वर ग्रे कलर जो है वो बहुत इजीली जो है वो अचीव कर सकते हैं। अभी हम लोगों ने कलर अप्लाई किया और आप डिफरेंस जो है वो देख रहे हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने जो है वो अच्छे से बालों को, सारे बालों पर जो है वो इसको जो है वो अप्लाई कर दिया हुआ है। अगर हाँ, यहाँ अगर आपके बालों पर मेटेलिक डाई लगा है और येलो पिगमेंट मेटेलिक या कोई भी अगर आप कलर लगाते हो, अभी देखिए कितना डिफरेंस आपको जो है वो नज़र आ रहा है। बालों में जो है वो एक शाइन जो है वो निकलती हुई नज़र आ रही है। और शाइन क्यों आ रही है, इसकी वजह यह है कि हम बालों की जो एप्लीकेशन कर रहे हैं, जो मसाज कर रहे हैं, जो ब्लेंडिंग कर रहे हैं, वो बिल्कुल सही वे में कर रहे हैं। अगर हम इसके क्यूटिकल को ख़राब करेंगे, उल्टा सीधा हाथ चलाएंगे, तो हमारे बालों में ऐसे की शाइन नहीं आएगी। जैसे ही हम अपने प्रोडक्ट को अप्लाई कर रहे हैं तो एक खूबसूरत सा ग्रे सा कलर जो है आ, वो हमें बिल्कुल अच्छे से नज़र आ रहा है, ठीक है। तो इसे बहुत अच्छे से आप ऐसे ब्लेंड करते जाएं कि आपका बाल जो है वो स्मूथ हो जाए। वैसे भी जो हमारी कलर ट्यूब होती है उसके अंदर प्रोटीन प्रोटीन होती है, ठीक है, तो हमारे बालों को हम बहुत सॉफ्ट करती है। और अभी ये हमारी फिनिशिंग लुक आप देखें कि येलो पिगमेंट इसमें से ख़त्म हो चुका है और ग्रे का लुक जो है वो बहुत ही खूबसूरत सा हमें जो है वो मिल चुका है। अभी इसकी सेटिंग करके आप लोगों को जो है वो दिखाते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा। बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, दो दो तीन तीन दिन की मेहनत के बाद एक वीडियो आप लोगों के लिए बनता है और आप इतनी भी जहमत नहीं करते हो कि एक लाइक का बटन ही जो है वो दबा दें। तो वीडियो को आगे शेयर किया करें ताकि हमारी भी हौसला अफजाई हो और हम मज़ीद ऐसी वीडियोज़ जो है वो आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करें। और इनकी हम लोगों ने जो है यानी कि डाई करने से पहले कैराटीन भी किया था, ठीक है। ये कैराटीन जब कर लेते हैं इंसान बंदा बालों को तो उससे और भी ज़्यादा जो है वो बालों में शाइन आ जाता है। और बाल तभी खूबसूरत लगते हैं कि जब वो उसमें रूखापन नहीं हो, बालों में शाइन हो, बालों में का कलर अच्छा हो, बालों बाल एक तरह ताज़ा हेल्दी नज़र आए। अगर बाल जो है वो बिल्कुल रूखा और फटा हुआ नज़र आएगा तो आप कितना भी अच्छा कलर कर लें तो उसका क्यूटिकल ही अगर फटा होगा या दो शाखा होगा तो वो खूबसूरती नहीं आएगी, ठीक है। तो इसलिए हम लोग ज़्यादातर क्लाइंट को पहले कैराटिन कर लेते हैं जिससे बाल स्मूथ और शाइनी हो जाता है और बाद में फिर उन्हें बहुत आसानी के साथ जो है वो कलर्स वगैरह जो है वो अप्लाई कर लेते हैं। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट करके बताइएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। इसके साथ ही इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।